इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास टेंथ के सब्जेक्ट साइंस के chapter number two acid base and salts. सबसे पहले हम एसिड के बारे में बात कर लेते हैं। एसिड क्या होते हैं? तो acids are those chemical substance which have a sour taste and change the colour of blue litmus to red. Acid उन केमिकल सब्सटेंस को कहा जाता है जिनका टेस्ट है वो कैसा होता हो, खट्टा होता हो, यानी कि वो टेस्ट करने पर कैसे होते हो, खट्टे होते हो, तथा वो ब्लू लिटमस को किसमें कन्वर्ट कर देते हो, रेड में। यानी कि एसिड है उसकी पहचान क्या होगी कि एसिड है वो ब्लू लिटमस को किसमें कन्वर्ट कर देंगे, तो ब्लू लिटमस को वो रेड में कन्वर्ट कर देंगे। एसिड है इसको हिंदी में कहा जाता है अम्ल। एसिड है इसको हिंदी में क्या कहा जाता है, अम्ल कहा जाता है। तो हम इसको ऐसे याद रखते हैं, अनीला। नीला का मतलब हो जाएगा अम्ल, नीले को लाल, नीला मतलब ब्लू और ला, लाल मतलब रेड, यानी कि एसिड, एसिड मतलब अम्ल, ब्लू लिटमस को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, रेड में कन्वर्ट कर देते हैं। Some common fruits such as unripe mango, lemon, orange, tamarind are sour in taste. कुछ जो फ्रूट्स है जैसे कच्चा आम है या फिर नींबू है, ऑरेंज है, इमली है, ये टेस्ट में कैसे होते हैं, तो ये टेस्ट में खट्टे होते हैं। इसका मतलब है कि इनमें क्या पाया जाता है, तो इनमें एसिड पाया जाता है। Some commonly use some commonly use acids are hydrochloric acid. जो ज़्यादातर यूज होते हैं वो कौन से हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, जिसको हम किससे लिखते हैं, H C L. H C L इसका फॉर्मूला है हाइड्रोक्लोरिक एसिड का। अपने ह्यूमन के स्टोमक में है वो क्या पाया जाता है, एच सी एल पाया जाता है। इसके अलावा टॉयलेट क्लीनर के रूप में भी हाइड्रोक्लोरिक एसिड का यूज किया जाता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का यूज है वो एक्वारेजिया बनाने के लिए भी किया जाता है। अगला आ जाता है सल्फ्यूरिक एसिड H two S O four, जो गाड़ी की बैटरी होती है, यानी कि जो गाड़ी के सेल बैटरी होती है वो किसकी बनी होती है, वो सल्फ्यूरिक एसिड की बनी होती है, उसमें सल्फ्यूरिक एसिड होता है। फिर आ जाता है नाइट्रिक एसिड, नाइट्रिक एसिड यानी कि H N O three, H N O three इसका फॉर्मूला है। नाइट्रिक एसिड का यूज किया जाता है आर डी एक्स बॉम्ब वगैरह बनाने के लिए, और इसके अलावा इसका यूज होता है एक्वा रेजिया बनाने के लिए एच सी एल के साथ। सल्फ्यूरिक एसिड है वो सबसे खतरनाक एसिड है, इसलिए सल्फ्यूरिक एसिड को क्या कहा जाता है, सल्फ्यूरिक एसिड को कहा जाता है किंग ऑफ एसिड। ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड को क्या कहा जाता है, तो सल्फ्यूरिक एसिड को कहा जाता है किंग ऑफ एसिड, क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक एसिड है।
कुछ दो नेचुरली ऑकरिंग एसिड कौन कौन से? Some naturally occurring acids are vinegar. Vinegar में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो विनेगर में पाया जाता है एसिटिक एसिड। ऑरेंज व लेमन यानी कि जो खट्टे फल है जैसे नींबू है, संतरा है, उसमें कौन सा एसिड होता है? सिट्रिक एसिड होता है। टैमरिड, टैमरिड और, और जो ग्रेप्स है उसमें कौन सा एसिड पाया जाता है? तो उसमें टार्टरिक एसिड होता है। टैमरिड और ग्रेप्स में कौन सा एसिड होता है? Tartaric acid. टोमेटो, टोमेटो में होता है ऑक्जेलिक एसिड। कर्ड, कर्ड में कौन सा होता है? लैक्टिक एसिड होता है। बिच्छू, हनी बी, चींटी, इनके जो डंक होता है उसमें कौन सा एसिड होता है? तो उसमें होता है मेथेनोइक एसिड या फिर फॉर्मिक एसिड। मेथेनोइक एसिड या फॉर्मिक एसिड चींटी के डंक में। अब बात कर लेते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड। सबसे पहली प्रॉपर्टी आ जाती है वो है रिएक्शन विथ मेटल। सबसे फर्स्ट जो प्रॉपर्टी आ जाती है वो है रिएक्शन विथ मेटल। एसिड है वो जब जैस जब भी मेटल के साथ रिएक्ट करेंगे वो कौन सी गैस फॉर्म करेंगे? Hydrogen gas. Acid like dilute acid like dilute HCl and dilute H2SO4 react with certain active metal. कुछ एक्टिव मेटल है उनके साथ रिएक्ट करके जैसे zinc, iron to form salt and evolve H2 gas. क्या बनाते हैं? तो वो बनाते हैं सॉल्ट और कौन सी गैस निकलती है? तो वो निकलती है hydrogen gas. Thus these acids और substance containing these kind of acid should not be kept in metal container. तो ऐसे एसिड या फिर ऐसे सब्सटेंस जिसमें इस टाइप के एसिड पाए जाते हैं उन्हें कभी भी मेटल के कंटेनर में नहीं रखा जाता। क्यों नहीं रखा जाता? क्योंकि वो मेटल के कंटेनर के साथ रिएक्शन कर लेते हैं और रिएक्शन करके क्या बना लेते हैं? सॉल्ट। और कौन सी गैस से प्रोड्यूस हो जाती है? हाइड्रोजन गैस है वो इवॉल्व हो जाती है। इस हाइड्रोजन गैस के पास अगर हम जलती हुई तीली लेके जाएंगे तो ये कौन सी साउंड के साथ जलेगी? तो ये पॉप साउंड के साथ जलेगी। जैसे जिंक है, जिंक की रिएक्शन हम एच टू एस ओ फोर यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड के साथ करवा देते हैं तो क्या बन जाता है? जिंक सल्फेट बन जाता है। Z N S O four यानी कि क्या बन जाता है? जिंक सल्फेट। और साथ में कौन सी गैस से निकल जाती है? हाइड्रोजन गैस निकल जाती है। यानी कि जब हम एसिड की रिएक्शन मेटल के साथ करवाएंगे तो क्या बनेगा? मेटेलिक सॉल्ट बन जाएगा और साथ में हाइड्रोजन गैस है वो निकलेगी। ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि acids है उनको मेटल कंटेनर में या ऐसे सब्सटेंस जिसमें एसिड होता है उनको मेटल कंटेनर में क्यों नहीं रखना चाहिए? क्योंकि वो <coughs> मेटल है वो एसिड के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट प्रोड्यूस कर देगी। नेक्स्ट है reaction with metal carbonate and hydrogen carbonate.
फर्स्ट आ गया रिएक्शन विथ मेटल्स, सेकंड आ जाता है reaction with metal carbonate. Metal के कार्बोनेट और जो हाइड्रोजन कार्बोनेट है उनके साथ रिएक्शन करने पर क्या होता है? Limestone, chalk and marble are different form of calcium carbonate. ये कैल्शियम कार्बोनेट के फॉर्म फॉर्म होते हैं। कौन से? मार्बल है, चौक है या लाइमस्टोन है। इसका इनका फॉर्मूला होता है C A C O three, C A C O three. ये जो क्या है तो ये है कार्बोनेट, मेटल के कार्बोनेट। कैल्शियम मेटल है तो कैल्शियम के कार्बोनेट हो गए। Acid reacts with metal carbonate, acid है वो मेटल के कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करेगी एंड हाइड्रोजन कार्बोनेट और हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन कार्बोनेट को क्या कहा जाता है? बाई कार्बोनेट भी कहा जाता है। To produce their corresponding salt, क्या बनाएगी? उनके कॉरस्पॉन्डिंग सॉल्ट बनाएगी, साथ में क्या बनेगी? कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी और साथ में क्या बनेगा? वाटर बनेगा। तो जब भी मेटल कार्बोनेट और हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ एसिड रिएक्ट करेंगे तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग सॉल्ट बनेंगे, यानी कि जो मेटल होगा उसका मेटेलिक सॉल्ट बन जाएगा, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन जाएगी और साथ में क्या बन जाएगा? वाटर बन जाएगा। <clears throat> तो ये रिएक्शन हो गई कि मेटल कार्बोनेट है या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट है, एसिड के साथ रिएक्शन करके क्या बना देगा? सॉल्ट, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। जैसे Na2CO3, Na2CO3 ये सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम कार्बोनेट यानी कि सोडियम मेटल का कार्बोनेट है। इसने हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ जब रिएक्ट किया तो क्या बना दिया? Sodium chloride. सोडियम क्लोराइड जिसको हम साधारण नमक भी कहते हैं, साथ में बन गया H2O और साथ में बन गया CO2। उसी तरह NaHCO3 यानी कि sodium hydrogen carbonate, sodium hydrogen carbonate या सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ जब HCl की रिएक्शन हुई तो क्या बन गया? NaCl बन गया और H2O plus के क्या बन गया? CO2। तो जैसे जब भी मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ एसिड रिएक्ट करेगा तो वो उसका corresponding salt plus carbon dioxide plus water produce करेगा। When CO2 gas is pass through lime water, जब लाइम वाटर के अंदर CO2 गैस पास की जाती है, it turns milky due to the formation of white precipitate of CaCO3। जब calcium carbonate, calcium hydroxide, sorry calcium hydroxide जिसको हम लाइम वाटर या चूने का पानी भी कहते हैं, जिसका यूज सफ़ेदी करने के लिए किया जाता है, वाइट वॉश करने के लिए किया जाता है, इसमें CO2 गैस प्रवाहित की जाती है, CO2 गैस पास की जाती है, तब क्या हो जाता है? तब ये आ, मिल्की आ, जो कलर है उसमें टर्न हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि यहाँ पर क्या बन जाता है? कैल्शियम कार्बोनेट। ये एक मेटल कार्बोनेट है, कैल्शियम कार्बोनेट है, साथ में क्या बन जाता है? वाटर बन जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट है वो आ, वाइट प्रेसिपिटेट के रूप में बनेगा। But if is passed in excess, लेकिन अगर CO2 gas है वो ज़्यादा मात्रा में पास की जाती है, milkiness disappear due to the formation of calcium hydrogen carbonate. ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। अगर हम ज़्यादा मात्रा में CO2 gas pass करते हैं, किसके, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ ज़्यादा मात्रा में अगर हम CO2 gas pass करते हैं तो इसका दूधियापन यानी कि मिल्की कलर है वो डिसअपियर हो जाता है और क्या बन जाता है, calcium hydrogen carbonate which is soluble in water, जो कि वाटर के अंदर क्या होता है, सॉल्यूबल। जैसे ये कैल्शियम कार्बोनेट, देखो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब CO2 gas पास की तब तो क्या बना, कैल्शियम कार्बोनेट, और कैल्शियम कार्बोनेट जो कि वाटर के साथ है और इसमें अगर इसमें अगर हम और CO2 gas है वो पास करेंगे तो क्या बन जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या कैल्शियम बाइकार्बोनेट, जो कि वाटर के अंदर क्या होता है, सॉल्यूबल होता है। नेक्स्ट आ जाता है रिएक्शन विथ मेटल ऑक्साइड। अगला आ जाता है रिएक्शन विथ मेटल ऑक्साइड, यानी कि मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके एसिड क्या फॉर्म करेंगे। Acid react with certain metal oxide, acid है वो कुछ मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके क्या बनाते हैं, to form salt and water. क्या बनाते हैं, सॉल्ट और वाटर बनाते हैं। मेटल ऑक्साइड है वो कैसे होते हैं, तो वो बेसिक इन नेचर होते हैं, ठीक है, बेसिक इन नेचर होते हैं। तो मेटल ऑक्साइड की रिएक्शन जब एसिड के साथ करवाई गई तो क्या बन गया, सॉल्ट और वाटर। जैसे ये कॉपर ऑक्साइड है, कॉपर ऑक्साइड की रिएक्शन जब हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ करवाई तो क्या बन गया, कॉपर क्लोराइड बन गया और साथ में कौन सी गैस प्रोड्यूस हो गई, हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो गई। इसका मतलब है कि जब हम एसिड की रिएक्शन मेटल ऑक्साइड के साथ करवाते हैं तो क्या प्रोड्यूस होता है, सॉल्ट और वाटर प्रोड्यूस होता है। कुछ एसिड हो गए और उनका यूज हो गया, जैसे कार्बोनिक एसिड है, कार्बोनिक एसिड है वो कैसा एसिड है, तो वो कार्बोनिक एसिड एक मिनरल एसिड है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है H2CO3। कहाँ यूज होता है या कहाँ पाया जाता है, इन सॉफ्ट ड्रिंक्स, और कहाँ पाया जाता है, स्टोमक में पाया जाता है, गैस्ट्रिक जूस के रूप में, और टैनिंग इंडस्ट्रीज में यूज होता है। नेक्स्ट आ जाता है नाइट्रिक एसिड। नाइट्रिक एसिड भी क्या है, एक मिनरल एसिड है और इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा HNO3। कहाँ यूज होता है, तो use in manufacture of explosive, यानी कि विस्फोटक पदार्थ जैसे TNT, tri nitro toluene या नाइट्रोग्लिसरीन। और कहाँ यूज होता है, फर्टिलाइजर जैसे ammonium nitrate, calcium nitrate, ammonium nitrate, कैल्शियम नाइट्रेट आदि बनाने के लिए यूज किया जाता है। थर्ड आ जाता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी कैसा है? एक मिनरल एसिड है। फॉर्मूला क्या हो जाएगा? HCl हो जाएगा। कहाँ पाया जाता है? तो ये अपने स्टोमक में भी गैस्ट्रिक जूस के रूप में पाया जाता है। कहाँ यूज होता है? तो in purification of common salt, common salt के प्योरिफिकेशन के रूप में यूज होता है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री में ब्लीचिंग एजेंट के रूप में यूज होता है और एक्वारेजिया बनाने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड कैसा एसिड है? एक मिनरल एसिड है। फॉर्मूला क्या हो जाएगा? एच टू एस ओ फोर हो जाएगा। कहाँ यूज होता है? Commonly use in car battery, car battery में यूज होता है। In the manufacture of fertiliser, fertiliser बनाने के लिए यूज होता है, जैसे अमोनियम सल्फेट है, सुपर फॉस्फेट है। और कहाँ डिटर्जेंट बनाने, पेंट्स, प्लास्टिक, ड्रग्स आदि बनाने के लिए यूज किया जाता है। आर्टिफिशियल सिल्क बनाने के लिए और पेट्रोलियम रिफाइनिंग करने के लिए भी यूज किया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है फास्फोरिक एसिड, जो कि कैसा एसिड है? एक मिनरल एसिड है। इसका फॉर्मूला हो जाएगा एच थ्री पी ओ फोर। कहाँ यूज होता है? Use in anti rust paint and in fertiliser. Anti rust paint बनाने के लिए और फर्टिलाइजर बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है। फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड कैसा एसिड है? एक ऑर्गेनिक एसिड है। फॉर्मूला क्या हो जाएगा? H C O O H C H two O two, ये इसका फॉर्मूला हो जाएगा। कहाँ पाया जाता है? Found in the stings of ants and bees. ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, आंट्स और बी जो बीज है उनके स्टिंग में कौन सा एसिड पाया जाता है? फॉर्मिक एसिड। इसका एक और नाम है, इसको मेथेनोइक एसिड भी कहा जाता है। Use in tanning leather, in medicine for treating gout disease of jointly. फिर आ जाता है एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड कैसा एसिड है? तो ये एक ऑर्गेनिक एसिड है। फॉर्मूला क्या हो जाएगा? C H three C O O H C या C H three C O O H, या फिर इसी को लिखा जाता है C two H four O two, ठीक है। और फॉर्मिक एसिड का जो फॉर्मूला है वो है एच सी ओ ओ एच, इसी को ही क्या लिखा जाता है? C H two O two, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला है। ये ब्रैकेट में इसी का ही दूसरा रूप लिखा हुआ, ब्रैकेट में है वो इसी का ही दूसरा रूप लिखा हुआ है। तो उसी तरह एसिटिक एसिड है, इसका फॉर्मूला होता था होता है C H three C O O H, इसका दूसरा रूप क्या हो जाएगा? तो C H two H four O two. कहाँ पाया जाता है? Found in vinegar, use as a solvent in the manufacture of dyes and perfume. Dye और परफ्यूम बनाने के लिए सॉल्वेंट के रूप में यूज किया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है लैक्टिक एसिड। लैक्टिक एसिड है, लैक्टिक एसिड है वो भी कैसा है? एक ऑर्गेनिक एसिड है। और कहाँ पाया जाता है? तो ये कर्ड में पाया जाता है। फिर आ जाता है बेंजोइक एसिड, जो कि ऑर्गेनिक एसिड है और कहाँ यूज होता है? तो फूड प्रिजर्वेशन में यूज होता है। सिट्रिक एसिड, ये भी एक ऑर्गेनिक एसिड है और कहाँ पाया जाता है? तो ये लेमन्स में, लेमन्स, ऑरेंज और सिट्रस जो फ्रूट है उनमें पाया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है bases.
तो बेस किसे कहा जाता है? Base are those chemical substance which are bitter in taste and soapy to touch and turn red litmus to blue. ऐसे केमिकल सब्सटेंस जो कि टेस्ट में कैसे हो, बिटर हो यानी कि कड़वे हो और उनका टच है वो सोपी हो और क्या करते हो, वो रेड लिटमस है उस रेड लिटमस को कन्वर्ट कर देते हैं ब्लू में, तब उसे क्या कहा जाता है? तब उसे बेस कहा जाता है। बेस वे पदार्थ या वे केमिकल सब्सटेंस होते हैं जो कि स्वाद में, टेस्ट में होते हैं, बिटर यानी कि कड़वे, टच में होते हैं सोपी और रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देते हैं। बेस है, इसको हिंदी में कहा जाता है क्षार। बेस को हिंदी में कहा जाता है क्षार, तो इसको हम ऐसे याद रखते हैं छालानी। छालानी का मतलब है क्षार, क्षार मतलब बेस, ला का मतलब रेड और नी का मतलब नीला। तो बेस है वो रेड लिटमस को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं? ब्लू में कन्वर्ट कर देते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आ जाएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है N A O H. Calcium hydroxide, calcium hydroxide का फॉर्मूला होता है सी ए ओ एच हॉल्ट वाइज। उसी तरह पोटेशियम हाइड्रोक्साइड फॉर्मूला हो जाएगा के ओ एच। ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का क्या हो गया फॉर्मूला। जैसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला हो जाएगा M G O H halt wise. तो ये सारे के सारे क्या है, बेस है या क्षार है। बात कर लेते हैं chemical properties of bases. Bases की जो बेस है उनकी केमिकल प्रॉपर्टी क्या है, तो सबसे पहली जो प्रॉपर्टी आ जाती है वो है रिएक्शन विथ मेटल। हमने प्रीवियस में पढ़ा था कि जो एसिड है वो मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं तो क्या बनाते हैं, वो सॉल्ट बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है। उसी तरह स्ट्रॉन्ग बेस है वो रिएक्ट करते हैं एक्टिव मेटल के साथ, और strong bases react with active metal to produce hydrogen gas. और क्या कौन सी गैस प्रोड्यूस करते हैं, तो हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करते हैं। Thus these bases should not be kept in metal containers. और इसीलिए इस टाइप के जो बेस है जो कि मेटल के साथ रिएक्शन कर लेते हैं, सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस कर देते हैं, उन्हें आ, उन बेसेज को मेटल कंटेनर में नहीं रखना चाहिए। तो मेटल प्लस के बेस क्या बन जाएगा, सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस। एग्जाम्पल के लिए जिंक, जिंक एक मेटल है और वो सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करेगी, सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि एन ए ओ एच, तो क्या बना देगी, सोडियम जिंकेट बना देगी, N A two Z N S O four, sodium zincate और साथ में कौन सी गैस निकल जाएगी, हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो जाएगी। सोडियम जिंकेट है उसका फॉर्मूला पूछा गया है N A two Z N S O four. Next आ जाता है reaction with non metallic oxide.
तो bases react with non metallic oxide, non metallic oxide के साथ रिएक्ट करके जो नॉन मेटेलिक ऑक्साइड होते हैं वो कैसे होते हैं, तो नेचर हो, होता है उनका एसिडिक, तो एसिडिक ऑक्साइड भी कह सकते हैं। To produce salt and water, तो क्या प्रोड्यूस करते हैं, सॉल्ट और वाटर प्रोड्यूस करते हैं। This reaction proves that non metallic oxide are acidic in nature. और ये रिएक्शन है ये ये भी सिद्ध करती है कि नॉन मेटेलिक ऑक्साइड है वो कैसे होते हैं, एसिडिक नेचर के होते हैं, क्योंकि जब एसिड और बेस है वो आपस में रिएक्ट करते हैं तो क्या बनता है, सॉल्ट और वाटर। तो बेस है, बेस ने नॉन मेटेलिक ऑक्साइड के साथ रिएक्ट किया, क्या बन गया, सॉल्ट और वाटर बन गया। एग्जाम्पल के लिए carbon dioxide, carbon dioxide non metallic oxide है, इसने एक base C A O H whole twice यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये एक बेस है, इसके साथ रिएक्ट करके क्या बना दिया, कैल्शियम कार्बोनेट बना दिया और साथ में क्या बना दिया, वाटर। तो कैल्शियम कार्बोनेट क्या है, एक सॉल्ट है। नेक्स्ट आ जाता है एसिड एसिड और बेस इन वाटर सॉल्यूशन। जब एसिड और बेस है उनको वाटर सॉल्यूशन में डाला जाता है तो क्या होता है, in presence of water acid gives H plus ion. जब वाटर के अंदर एसिड को मिक्स किया जाता है तो वो कौन सा आयन देता है, H प्लस आयन देता है। जैसे HCl है तो HCl इसको वाटर में हम डालेंगे तो वाटर में डालते ही ये आयन कौन सा देगा, H plus, और दूसरा कौन सा आयन देगा, Cl minus. तो ये आयन देता है H plus ion. H plus ion can not exist alone so it combine. H plus ion है वो अकेला नहीं रहता तो it combine with water molecule and form H three O plus. ये H plus है वो अकेला नहीं रह पाता तो ये क्या करता है, ये वाटर के मॉलिक्यूल के साथ रिएक्ट कर लेता है, वाटर के मॉलिक्यूल यानी कि H2O के साथ रिएक्ट कर देता है और H2O के साथ रिएक्ट करके क्या बना देता है, तो H2O के साथ रिएक्ट करके बना देता है H three O plus. और इस H three O plus को हम क्या कहते हैं, हाइड्रोनियम आयन कहते हैं। तो हाइड्रोनियम आयन है वो प्रोड्यूस करता है। So we can say presence of water, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि वाटर के प्रेजेंस में acid give H plus ion और H three O plus ion. Acid है वो कौन सा आयन देता है, H प्लस आयन देता है या H three O plus ion देता है। In the same way in presence of water base give O H minus ion. इसी तरह अगर बेस है उसको वाटर के साथ मिक्स किया जाएगा तो वो कौन सा आयन देगा, OH माइनस आयन देगा। सिमिलरली हम देख ले कि NaOH है उसको वाटर के साथ मिक्स किया तो क्या दे दिया, Na प्लस और OH माइनस। उसी प्रकार अगर आप KOH को मिक्स करोगे तो ये दे देगा K प्लस और कौन सा हो जाएगा, OH माइनस आयन दे देगा। तो एसिड और बेस है जब इनको वाटर के साथ मिक्स किया जाता है यानी कि वाटर इनका जो वाटर सॉल्यूशन होता है उसमें एसिड है वो हाइड्रोजन आयन देता है जो कि वाटर मॉलिक्यूल के साथ मिक्स होकर हाइड्रोनियम आयन बना देता है, H three O plus बना देता है। और जो बेस है वो कौन सा आयन देता है, तो वो ओ एच माइनस आयन है वो देता है। Base O H minus ion और एसिड है वो कौन सा आयन देता है, H प्लस आयन देता है। ध्यान रखना HCl है तो HCl जब H2 के साथ मिक्स किया तो इसने H three O plus और सी एल माइनस बना दिया। ये एच थ्री ओ प्लस कैसे बना है, तो ये एच थ्री ओ प्लस ऐसे बना है कि H plus था और इसने एच टू ओ के साथ रिएक्ट किया तो क्या बना दिया, एच थ्री ओ प्लस बना दिया। नेक्स्ट ध्यान रखना कि सारे के सारे जो Bases होते हैं वो वाटर के साथ डिजॉल्व नहीं होते। ऐसे बेस जो वाटर के साथ डिजोल्व हो जाते हैं उनको क्या कहा जाता है, एल्कलाई कहा जाता है। तो an alkali is a base that dissolve in water. Water के साथ डिजोल्व होने वाले बेस है उनको हम क्या कहते हैं, एल्कलाई कहते हैं। Both acid and bases conduct electric current, both acid and bases conduct electric current in their solution due to the presence of free ion. जब एसिड और बेस है उनका सॉल्यूशन होगा तो वो सॉल्यूशन इलेक्ट्रिक करंट को पास करेगा, इलेक्ट्रिसिटी का वो क्या होगा, कंडक्टर होगा। क्यों? क्योंकि उसमें क्या होता है, फ्री आयन प्रेजेंट होते हैं और फ्री आयन प्रेजेंट होने के कारण वो इलेक्ट्रिसिटी है उसको पास करेगा। नेक्स्ट आ जाता है reaction between acid and base. जब एसिड और बेस है वो आपस में रिएक्ट करते हैं तब क्या होता है, तो acid react with bases to produce salt and water. जब एसिड है उसकी रिएक्शन हम बेस के साथ करवाते हैं तो क्या बनता है, सॉल्ट और वाटर बनता है। इस रिएक्शन में क्या होता है, एसिड है वो बेस के इफेक्ट को नलीफाई कर देता है और बेस है वो एसिड के इफेक्ट को नलीफाई कर देता है। यानी कि एसिड और बेस है वो एक दूसरे के इफेक्ट है इसको ख़त्म कर देते हैं, इसलिए इस रिएक्शन को हम Neutralisation रिएक्शन भी कहते हैं। In this reaction an acid neutralize a base. Acid है वो एक न्यूट्रलाइज कर देता है बेस को। एसिड नलीफाई और reduce the effect of base. Acid क्या करता है कि जो बेस है उसका इफेक्ट है उसको रिड्यूस कर देता है या नलीफाई कर देता है, और वाइस वर्सा, यानी कि इसका उल्टा भी हो जाता है कि बेस है वो एसिड को नलीफाई कर दे या इसके इफेक्ट को रिड्यूस कर दे। Thus the reaction is known as neutralisation reaction. इसलिए इस टाइप के रिएक्शन को क्या कहा जाता है, Neutralisation रिएक्शन कहा जाता है। जैसे बेस है वो बेस एसिड के साथ में रिएक्ट करके क्या बनेगा, सॉल्ट और वाटर। एग्जाम्पल के लिए हम लेते हैं sodium hydroxide N A O H, ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है, और एच सी एल ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक स्ट्रॉन्ग एसिड है। इन्होंने जब आपस में रिएक्ट रिएक्शन की तो क्या बन गया, सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड क्या है, सॉल्ट, और साथ में क्या बन गया, एच टू ओ। तो इस टाइप की जो रिएक्शन है इसे हम क्या कहते हैं, Neutralisation रिएक्शन। Neutralisation रिएक्शन का ही यूज करते हुए अपने जो स्टोमक के अंदर एसिडिटी हो रखी होती है उसको नलीफाई किया जाता है, उस एसिडिटी के प्रभाव को ख़त्म किया जाता है। किसके हेल्प से, तो बेस के हेल्प से। इफेक्ट ऑफ, नेक्स्ट आ जाता है effect of dilution on an acid और बेस। जब हम एसिड और बेस है उसको डायलेट डाइल्यूट करते हैं तब क्या होता है, तो mixing of an acid or base with water is called dilution. वो एसिड और बेस है इनको वाटर के साथ मिक्स करना क्या कहलाता है, डाइल्यूशन कहलाता है। It result in decrease in the concentration of ion, और ये क्या करता है, ये आयन की कंसंट्रेशन है उसको डिक्रीज करता है। आयन कौन से, H three O plus, H three O plus, या फिर इसको हम कौन सा आयन कह सकते हैं, तो इसको हम H प्लस आयन भी कह सकते हैं। तो H प्लस आयन और O H माइनस आयन है, इनकी जो कंसंट्रेशन है इसको पर यूनिट वॉल्यूम में ये डिक्रीज करता है। एंड द एसिड और base is said to be diluted, और फिर इस एसिड और बेस को क्या कहा जाता है, डाइल्यूटेड कहा जाता है। यानी कि इनकी कंसंट्रेशन है वो क्या होती जाती है, कम होती जाती है। आप एग्जांपल ले सकते हैं कि जैसे अपने पास लेमन जूस है, लेमन जूस एकदम अभी निकाला, लेमन से ही निकाला हुआ और उसके अंदर वाटर ऐड नहीं है तो इसका इसकी कंसंट्रेशन इसमें ज़्यादा है, और जैसे जैसे हम वाटर ऐड करते जाएंगे उसकी कंसंट्रेशन कम होती जाएगी और इसका जो खट्टापन है वो भी क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। और इस प्रोसेस को यानी कि पानी मिलाने के बाद उसका जो खट्टापन कम हो रहा है, इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, डाइल्यूशन कहेंगे। और फिर वो जो लेमन जूस है वो क्या कहलाएगा, डाइल्यूटेड कहलाएगा। उसी टाइप है वो एसिड और बेस है उनको डाइल्यूट डाइल्यूटेड किया जाता है। व्हेन एसिड और base is added in water, acid और बेस है वो वाटर के अंदर एडेड किया जाता है, their molecule their molecules disassociate from to form ion. तो उनके मॉलिक्यूल है वो क्या बना देते हैं, आयन बना लेते हैं। जैसे HCl है तो HCl जब H2 में मिक्स किया जाता है तब क्या बना देता है, H3O plus, और कौन सा बना देता है, Cl minus. H3O plus कैसे बना था वो हमने बात कर ली थी कि ये H प्लस था और H प्लस है उसने किससे रिएक्ट कर ली, H2O water molecule से रिएक्ट करके क्या बना दिया, H3O plus. ठीक है, ये सेम दिया हुआ है, H2 है, H प्लस के साथ रिएक्ट करके क्या बना देता है, H3O plus hydronium ion. और NaOH sodium hydroxide है तो वो किस में ब्रेक डाउन हो जाता है, सोडियम Na प्लस और OH माइनस। इस तरह ये आयन में क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है। ध्यान रखना, डिसॉल्विंग एन एसिड और base in water is a highly exothermic. Water के साथ एसिड और बेस है उनको डिसॉल्व करते हैं तो ये रिएक्शन होती है वो हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, यानी कि इसमें बहुत ज़्यादा क्या जनरेट होती है, हीट जनरेट होती है। हमेशा हम क्या करते हैं, एसिड और बेस है उसको वाटर के साथ मिक्स करते हैं, न कि वाटर को हम एसिड और बेस के साथ मिक्स करते हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि ये एक हाईली एक्सोथर्मिक होती है। So care must be taken while doing. तो इसको करते समय क्या करना चाहिए, हमें ध्यान रखना चाहिए। क्यों ध्यान रखना चाहिए, the acid must always be added slowly to water with constant stirring.
एसिड है उसको वाटर के साथ मिक्स करते हुए करते हैं तो उस समय उन्हें धीरे धीरे और हिलाते हुए, लगातार हिलाते हुए मिक्स करना चाहिए। Water should not be added to concentrated acid. Water को कभी कंसनट्रेटेड एसिड में ऐड नहीं करना चाहिए, because if water is added, अगर वाटर एडेड किया जाएगा तो the heat generated, heat generate होगी, may cause the mixture to splash out and cause burns. तो हो सकता है कि जो मिक्सचर है वो बाहर की तरफ आ जाए और अपना अपने को जला भी दे, क्योंकि एसिड है वो अपनी बॉडी के लिए हार्मफुल भी होता है। यानी कि अगर स्ट्रॉन्ग एसिड है तो वो अपनी बॉडी को जला भी सकता है। कुछ बेस आ जाते हैं, जैसे पहला बेस आ जाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड। इसे कमर्शियल इसका नाम क्या है, तो कमर्शियल नाम है कास्टिक सोडा। इसको क्या कहा जाता है, कास्टिक सोडा भी कहा जाता है। और केमिकल फार्मूला क्या हो जाएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा। यूज कहाँ होता है, मैन्युफैक्चर ऑफ सोप, यानी कि साबुन बनाने के लिए, और कहाँ paper, pulp, rayon, refining of petroleum आदि में इसका क्या किया जाता है, यूज। अगला आ जाता है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, इसको कहा जाता है कास्टिक पोटास। क्या कहा जाता है, कास्टिक पोटास। फॉर्मूला क्या होता है, तो फॉर्मूला होता है के ओ एच, के ओ एच फॉर्मूला है वो होता है के ओ एच, ठीक है, के ओ एच पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। और कहाँ यूज होता है, in alkaline storage batteries, manufacture of soap, absorbing C O two gas, इसके लिए इसका क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, स्लैक लाइम भी कहते हैं इसको, और फॉर्मूला होता है C A O H all twice. कहाँ यूज होता है, Bleaching powder बनाने के लिए और हार्ड वाटर है उसकी सॉफ्टनिंग के लिए यूज किया जाता है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया फॉर्मूला होता है M G O H whole twice. और किसके लिए यूज होता है, एंटी एसिड के रूप में यूज होता है, एसिडिटी फ्रॉम स्टोमक। और यहाँ पर कौन सी रिएक्शन होती है, तो यहाँ पर Neutralisation रिएक्शन होती है। नेक्स्ट आ जाता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड, फॉर्मूला होता है A L O H all thrice, और किसके लिए, तो फॉर्मिंग एजेंट के रूप में यूज किया जाता है। अगला आ जाता है ammonium hydroxide N H four O H, कहाँ यूज होता है, तो ये यूज होता है removing greases stain from clothes and in cleaning window panes, इसके लिए इनका यूज किया जाता है। तो ये कुछ बेसेज हो गए और उनका यूज हो गया, साथ में इनका कमर्शियल नाम ध्यान रखना। सोडियम हाइड्रोक्साइड है, इसका कमर्शियल नाम पूछा जाता है तो इसका होता है कास्टिक सोडा। कहाँ यूज होता है, साबुन बनाने के लिए। तो नेक्स्ट कुछ डेफिनेशन आ जाती है, definitions of acid and base. अभी जो हमने शुरुआती में पढ़ा था वो था कि एसिड वे सब केमिकल सब्सटेंस होते हैं जो कि टेस्ट में कैसे होते हो, सॉरी <coughs> यानी कि खट्टे होते हो, तथा वो ब्लू लिटमस को कैसा कर देते हो, रेड। और दूसरा हमने पढ़ा था कि बेस वे केमिकल सब्सटेंस होते हैं जो कि टेस्ट में होते हैं बिटर और वो रेड लिटमस को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, ब्लू में कन्वर्ट कर देते हैं। लेकिन ये कोई प्रॉपर इनकी डेफिनेशन नहीं थी। तो कुछ अलग अलग साइंटिस्टों ने अलग अलग डेफिनेशन दी है। सबसे पहले आरेनियस ने जो डेफिनेशन दी थी उसको हम आरेनियस थ्योरी के नाम से जानते हैं। आरेनियस ने ये कहा था कि those substance which give hydrogen ion H plus ion when decompose in water are called acid. ऐसे सब्सटेंस जिनको वाटर के अंदर मिक्स किया जाता है तब वो हाइड्रोजन आयन यानी कि H प्लस आयन है वो देते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, acid. And those substance that decompose in water and give hydroxyl ion OH minus ion are called bases. और ऐसे सब्सटेंस जो कि वाटर के अंदर डीकम्पोज होकर OH माइनस आयन देते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, बेस कहते हैं। जैसे HCl है, HCl को वाटर में मिक्स किया जाता है तब ये कौन सा आयन देता है, डीकम्पोज होकर H plus और एक हो जाता है Cl minus, तो H plus आयन दे रहा है। KOH वाटर में डीकम्पोज होकर कौन सा आयन देता है, OH माइनस आयन देता है, K प्लस और कौन सा देता है, OH माइनस। उसी तरह अगर H2SO4 ले ले, H2SO4 ये डीकम्पोज होके कौन सा आयन देगा, तो ये देगा H plus और दूसरा हो जाएगा SO4 माइनस. तो ये कौन सा आयन दे रहा है, तो ये आयन दे रहा है H प्लस. डीकम्पोज होकर कौन सा आयन दे रहा है, H प्लस आयन दे रहा है। उसी तरह अगर हम NaOH को ले ले तो NaOH है, ये डीकम्पोज होके कौन सा आयन देगा, एक तो दे देगा Na प्लस और दूसरा कौन सा दे देगा, OH माइनस। तो आरेनियस ने कहा था कि वे केमिकल सब्सटेंस जो वाटर में H प्लस आयन देते हैं डीकम्पोज होकर उन्हें हम कहते हैं एसिड, और OH माइनस आयन देते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, बेस कहा जाता है। उसके बाद दो और इनकी डेफिनेशन आ जाती है। सेकंड डेफिनेशन आ जाती है ब्रास्टेंड लोरी कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट। उन्होंने कहा था कि एसिड है वो कैसे होते हैं, वो प्रोटॉन डोनर होते हैं। प्रोटॉन डोनर का मतलब है H प्लस जो आयन है उसको आप प्रोटॉन भी कह सकते हैं। तो acid are proton donor and base are proton acceptor. ऐसे केमिकल सब्सटेंस जो कि प्रोटॉन है उसको डोनेट करते हैं एसिड कहलाते हैं, और प्रोटॉन है उसको एक्सेप्ट कहते करते हैं बेसेज कहलाते हैं। और थर्ड जो कॉन्सेप्ट आ जाता है वो है लेविस कॉन्सेप्ट। लेविस के अनुसार, लुइस के अनुसार acid are substance which accept electron pair. Acid way substance होते हैं जो इलेक्ट्रॉन पेयर है उसको एक्सेप्ट करते हैं, and base are substance that donate electron pair. और बेस वे केमिकल सब्सटेंस होते हैं जो इलेक्ट्रॉन पेयर है उसको क्या करते हैं, डोनेट करते हैं। तो ये तीन डेफिनेशन हो गई अलग अलग साइंटिस्टों द्वारा। फिर आ जाता है इंडिकेटर। इंडिकेटर किसे कहते हैं? आ, कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो कि उनके कलर या फिर उनके ऑर्डर है उनके अंदर चेंज होकर वो एसिड या बेस है उनको इंडिकेट करते हैं, उनकी सूचना देते हैं। ऐसे केमिकल क्या कहलाते हैं? इंडिकेटर कहलाते हैं। तो indication indicator are the substances that change their colour और odour when added into an acid और एन एल्केलाइन सॉल्यूशन। जब उनको एसिड या एल्केलाइन सॉल्यूशन में ऐड किया जाता है तो या तो उनकी स्मेल चेंज हो जाती है या उनका कलर चेंज हो जाता है और इस तरह हमें पता चल जाता है कि वहाँ पर एसिड प्रेजेंट है या फिर वहाँ बेस प्रेजेंट है। इंडिके indicators can be classified in the following way. Indicator है उनको हम आ, तीन टाइप में है वो क्लासीफाई कर सकते हैं। पहला जो टाइप आ जाता है वो कहलाता है नेचुरल इंडिकेटर। नेचुरल का इंडिकेटर वे इंडिकेटर होते हैं जो प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। जैसे these indicator indicators are found in nature in the plants, plant के अंदर पाए जाते हैं। एग्जाम्पल हो जाएगा लिटमस सॉल्यूशन। लिटमस है वो एक नेचुरल इंडिकेटर है। Litmus solution is a purple colour dye extracted from the lichen plant. Lichen plant से है वो लिटमस सॉल्यूशन है वो निकाला जाता है। निकाला जाता है उस समय वो किस कलर का होता है तो पर्पल कलर डाई होती है। और ये जो लाइकेन प्लांट होता है belonging to the division Thallophyta. Lichen plant है वो किससे बिलोंग करता है? थैलोफाइटा से। हालांकि लाइकेन प्लांट है वो एक सहजीवी प्लांट है जो कि किससे मिलकर बनता है तो वो बनता है एल्गी प्लस के फंजाई। एल्गी और फंजाई है इन दोनों से मिलकर प्लांट बनता है और उस प्लांट का नाम क्या है? लाइकेन। और लाइकेन से ही बनाया जाता है लिटमस सॉल्यूशन बनाया जाता है, तब वो किस कलर का होता है? पर्पल कलर का। कुछ नेचुरल इंडिकेटर है और उनके <clears throat> कलर है अलग अलग। तो some natural indicators with characteristics colour. In litmus है वो जब एसिडिक मीडियम में डाला जाएगा तब वो किस कलर का होगा? रेड का हो जाएगा। और अगर एल्केलाइन मीडियम में डाला जाएगा तो वो किस कलर में कन्वर्ट हो जाएगा? ब्लू में। रेड कैबेज है वो एसिडिक मीडियम में रेड रहेगी, लेकिन अगर एल्केलाइन मीडियम है तो वो कैसी हो जाएगी? ग्रीन हो जाएगी। टर्मरिक जूस है, टर्मरिक जूस है वो एसिडिक मीडियम में येलो होगी, लेकिन अगर एल्केलाइन मीडियम है तो वो कैसी हो जाएगी? रेडिश ब्राउन। और फ्लावर ऑफ हाइड्रेजिया प्लांट है, हाइड्रेजिया प्लांट का फ्लावर है वो एसिडिक मीडियम में ब्लू कलर का होगा और एल्कलाइन मीडियम में किस कलर का हो जाएगा? पिंक का। तो ये कलर चेंज करके एसिड और बेस है उसका क्या करते हैं? इंडिकेशन करते हैं। सेकंड टाइप आ जाता है इंडिकेटर का, उन्हें कहा जाता है सिंथेटिक इंडिकेटर। सिंथेटिक इंडिकेटर ऐसे इंडिकेटर होते हैं जिनको फैक्ट्री या फिर लेबोरेटरी या इंडस्ट्री में क्या किया गया है, सिंथेसाइज किया गया है। तो the indicators which are synthesize in the laboratory और industries are known as synthetic indicator. जिनको लेबोरेटरी या इंडस्ट्री में सिंथेसाइज किया गया है उन्हें हम क्या कहते हैं, सिंथेटिक इंडिकेटर कहते हैं। एग्जाम्पल हो जाएगा methyl orange, phenolphthalein, methylene blue. ये कैसे इंडिकेटर है, तो इन्हें हम सिंथेटिक इंडिकेटर कहते हैं। <clears throat> फिनोप्थेलिन है, इस फिनोप्थेलिन इंडिकेटर का एसिडिक जो सॉल्यूशन होगा उसमें कलर कैसा होगा, तो ये कलरलेस होगा, लेकिन जब सॉल्यूशन है वो बेसिक होगा तब इसका कलर कैसा हो जाएगा, पिंक हो जाएगा, और न्यूट्रल सॉल्यूशन है उसमें ये कैसा रहेगा, कलर लेस रहेगा। मेथिल ऑरेंज है तो मेथिल ऑरेंज है वो एसिडिक सॉल्यूशन में किस कलर का होगा, रेड कलर का होगा। बेसिक सॉल्यूशन में वो येलो कलर का होगा, और न्यूट्रल न्यूट्रल सॉल्यूशन है तो उसमें वो किस कलर का हो जाएगा, ऑरेंज कलर का। तो इस तरह ये कलर चेंज करके एसिड या बेस है उसको इंडिकेट करते हैं। थर्ड आ जाता है ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर। कुछ इंडिकेटर ऐसे होते हैं जो कि स्मेल है वो चेंज कर देते हैं। जब एसिड या बेस के साथ हो तो वो स्मेल है वो उसको चेंज कर देते हैं और इस तरह वो एसिड या बेस को इंडिकेट करते हैं, उनको ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर कहा जाता है। तो दो substance whose odour change in acidic और basic medium are called olfactory indicator. जिनकी ओडर चेंज हो जाती है एसिडिक या बेसिक मीडियम है उन्हें हम क्या कहते हैं, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर कहते हैं। जैसे vanilla extract and onion can be use as olfactory indicator. Vanilla extract है और ओनियन है उनको हम ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर के रूप में यूज कर सकते हैं। The smell of these two the smell of these two indicator can be detected in presence of acid only but not in the presence of base. इन जो इंडिकेटर है जैसे वनीला एक्सट्रैक्ट है या ओनियन है, इनकी स्मेल है वो उसको हम एसिड की प्रेजेंस में ही डिटेक्ट कर पाते हैं। अगर ये बेस के साथ हो तो इनकी जो स्मेल है वो डिटेक्ट डिटेक्ट नहीं होती है। इस तरह ये स्मेल चेंज करके एसिड और बेस है उसको क्या करते हैं, इंडिकेट करते हैं। इसलिए इनको हिंदी में गंधीय सूचक या ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर कहा जाता है। नेक्स्ट आ जाती है strength of an acid as और बेस। एसिड और बेस है उनकी स्ट्रेंथ कितनी होती है, यानी कि कौन सा एसिड है वो ज़्यादा खतरनाक है और कौन सा एसिड है वो नॉर्मल है, या कौन सा बेस है वो स्ट्रॉन्ग बेस है और कौन सा बेस वीक बेस है, वो किस पर डिपेंड करता है, तो वो उनकी स्ट्रेंथ पर डिपेंड करता है। और स्ट्रेंथ हम कैसे पता करते हैं, तो strength of an acid, strength of an acid और base depend on the number of H plus ion और OH minus ion produce by them respectively. कितने H plus ion और कितने OH ion minus ion produce किए जाते हैं इसी पर डिपेंड करता है एसिड और बेस की स्ट्रेंथ। अगर कोई एसिड ज़्यादा मात्रा में, ज़्यादा क्वांटिटी में H plus ion produce कर रहा है तो इसका मतलब है कि वो स्ट्रॉन्ग एसिड है, और अगर वो कम H plus ion produce करता है तो वो वीक एसिड है। और सेम उसी तरह अगर कोई बेस है वो ओ एच माइनस आयन को ज़्यादा प्रेजेंट प्रोड्यूस कर रहा है तो वो स्ट्रॉन्ग बेस हो जाएगा, और ओ एच माइनस आयन को कम प्रोड्यूस कर रहा है तो वो कैसा हो जाएगा, वीक बेस हो जाएगा। Larger the number of H plus ion produce by an acid stronger is the acid. वो एसिड उतना ही क्या होगा, स्ट्रॉन्ग होगा। Similarly larger the number of O H minus ion produce by a base stronger in the base is the base. और उसी तरह जितने ज़्यादा O H minus ion produce होंगे किसी बेस द्वारा वो उतना ही बेस ज़्यादा क्या होगा, स्ट्रॉन्ग होगा। और किसी भी एसिड या बेस है उसकी स्ट्रेंथ पता लगाने के लिए हम क्या देखते हैं, तो हम देखते हैं एक स्केल, एक स्केल पर उसके मेजर करते हैं और उस स्केल को कहा जाता है pH scale. तो अगला आ जाता है pH scale. It is a scale use for measuring, it is a scale use for measuring hydrogen ion concentration. ये एक ऐसी स्केल होती है जो क्या मेजर करती है, तो वो हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन मेजर करने के लिए यूज की जाती है। pH scale है उसका निर्माण किया था सोरेनसन नामक साइंटिस्ट ने। सोरेनसन नामक साइंटिस्ट था, उन्होंने सबसे पहले pH scale है उसका निर्माण किया था। इस pH में, pH में P का अर्थ क्या होता है, तो इस P का अर्थ होता है पुसांज या फिर पावर, ठीक है, पुसांज या फिर इसे क्या कहा जाता है, पावर कहा जाता है। और H, power of H plus ion, ये H plus मतलब हाइड्रोजन आयन, तो pH का मतलब क्या होगा, तो pH का मतलब होगा power of H plus ion. The P, the P in pH stand for potence which means power in German. ये लेटिन शब्द है पोटेज और इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है power. It has value ranging from zero to fourteen. pH scale है, इसकी रेंजिंग क्या होती है, तो इसकी रेंजिंग जीरो से स्टार्ट होती है और कहाँ तक चलती है, जीरो से लेकर फोर्टीन तक की चलती है। इस टाइप की एक स्केल है जिसमें जीरो से लेकर फोर्टीन तक नंबर लिखे होते हैं और इसके बीच में होता है सेवन। तो जीरो से लेकर सेवन तक तो किसकी पीएच रहेगी, तो जीरो से लेकर सेवन तक पीएच रहेगी, वो रहेगी एसिड की। और सेवन टू फोर्टीन है वो पीएच किसकी रहेगी, तो सेवन टू फोर्टीन पीएच रहेगी बेस की। और जो सेवन वाला होगा वो कैसा होगा, तो सेवन वाला है वो न्यूट्रल होगा, न्यूट्रल यानी कि ना तो एसिड और ना ही बेस। अगर कोई एसिड जीरो के पास है, यानी कि किसी की पीएच वैल्यू जीरो के पास है, तो वो ज़्यादा एसिडिक होगा यानी कि स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। और अगर किसी की पीएच है वो फोर्टीन के पास होगी तो वो कैसा होगा, वो स्ट्रॉन्ग बेस होगा। और अगर किसी के किसी एसिड या बेस की पीएच है वो सेवन के करीब रहेगी तो वो एसिड और बेस है वो कैसा होगा, तो वो वीक एसिड और बेस होगा। ये इसी टाइप का है कि सेवन है वो सेवन न्यूट्रल है, और जैसे जैसे हम सेवन से फोर्टीन की तरफ जाएंगे बेसिक नेचर इंक्रीज होता जाएगा। सेवन टू अगर जीरो की तरफ जाएंगे तो एसिडिक नेचर है वो क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा। यानी कि सेवन टू जीरो की तरफ जाएंगे तो हाइड्रोजन आयन है उनकी कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी, और अगर सेवन टू फोर्टीन के बीच में जाएंगे तो फोर्टीन की तरफ जाएंगे तो हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी। और सेवन पीएच मान वाला जो सब्सटेंस है वो न्यूट्रल होगा, जैसे वाटर है, जैसे सोडियम क्लोराइड है। तो it has value ranging from zero, zero very acidic होता है, to fourteen very alkaline. pH is a number which indicate the acidic और basic nature of solution. pH एक नंबर होता है जो कि इंडिकेट करता है एसिडिक और बेसिक नेचर, एक सॉल्यूशन का एसिडिक और बेसिक नेचर है उसको इंडिकेट करता है, और कितना वो एसिडिक है और कितना बेसिक है वो बताता है। Higher the hydrogen ion, higher the hydrogen ion concentration present in the solution, lower is its pH value. जितने ज़्यादा हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट होंगे, जितने ज़्यादा हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट होंगे इसका मतलब वो उतना ही ज़्यादा एसिडिक हो, एसिडिक होगा, और उतना ही ज़्यादा एसिडिक होगा तो इसका मतलब है कि उसकी पीएच है वो जीरो के पास होगी, इसका मतलब उसकी पीएच वैल्यू है वो क्या होगी, लोअर होगी। pH means power of hydrogen ion. pH का मतलब क्या होता है, पावर ऑफ हाइड्रोजन आयन। अगर पीएच है वो सेवन से ज़्यादा है तो सॉल्यूशन है वो कैसा होगा, बेसिक होगा। अगर पीएच है वो सेवन से कम है तो इसका मतलब सॉल्यूशन है वो कैसा होगा, एसिडिक होगा। और अगर पीएच है वो सेवन के इक्वल है यानी कि पीएच सेवन है तो इसका मतलब है कि सॉल्यूशन वो कैसा होगा, न्यूट्रल होगा। Pure water is a neutral because of the absence of free ion. Pure water है वो न्यूट्रल होता है क्योंकि इसमें फ्री आयन है वो एब्सेंस होते हैं। A paper impregnated with the universal indicator is use for measuring pH. pH ज्ञात करने के लिए, पीएच मेजर करने के लिए एक पेपर का यूज किया जाता है जिसे हम यूनिवर्सल इंडिकेटर भी कहते हैं। ये कुछ अलग-अलग जो केमिकल है उनकी पीएच है। गैस्ट्रिक जूस की, जूस की पीएच वन के वन और टू के बीच में है, ऑरेंज जूस की टू और थ्री के बीच में है, थ्री से फोर के बीच में वाइन की है, फाइव है वो कॉफ़ी की है, मिल्क की पीएच सिक्स से सेवन के बीच में है, और प्योर वाटर है वो कितना होता है, सेवन होता है, ब्लड है वो सेवन से एट के बीच में होता है, और डिटर्जेंट है वो इलेवन के पास में होता है, यानी कि उसकी पीएच वैल्यू इलेवन के पास में होती है, और ब्लीच है तो ब्लीच की पीएच वैल्यू कितनी होती है, ट्वेल्व टू थर्टीन होती है। तो ये कुछ पीएच वैल्यू है अलग-अलग सब्सटेंस की। नेक्स्ट आ जाता है importance of pH in everyday life. अभी हमने जो पीएच पढ़ा है, क्या इस पीएच का एवरीडे लाइफ में कोई Importance है? तो हाँ है।
Following are the examples showing importance of pH in everyday life. कुछ नीचे एग्जाम्पल दिए हुए हैं जो कि पीएच की इम्पोर्टेंस है उसको शो करने हैं। सबसे पहला आ जाता है plants and animal are pH sensitive. Plants और एनिमल है वो पीएच सेंसिटिव होते हैं। जो प्लांट्स और एनिमल यानी कि लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो आ, कुछ पीएच रेंज है उसके बीच में ही सर्वाइव करते हैं। तो living organism can survive only in a narrow range of pH change. बहुत ही कम पीएच चेंज में वो सर्वाइव करते हैं। Our body work normally within a pH range of 7.0 to 7.8। अपनी बॉडी है वो सेवन पॉइंट ज़ीरो से सेवन पॉइंट एट पीएच रेंज के बीच में अच्छी तरह से काम करती है। When pH of rain water goes below 5.6, अगर रेन वाटर की पीएच 5.6 से कम हो जाए तब उसे कहा जाता है acid rain. It is called acid rain, इसे एसिड रेन कहा जाता है। When acid rain flow into the river, जब एसिड रेन रिवर में जाती है, it lower the pH of river water, तो वो क्या कर देती है, रिवर वाटर है उसकी पीएच को लो कर देती है and make survival of aquatic life difficult. तो जो aquatic animal aquatic living organism है उनके लिए ये डिफ़िकल्ट हो जाता है, उनकी सर्वाइवल के लिए क्या हो जाता है, डिफ़िकल्ट हो जाता है। दूसरा, जब एसिड रेन होती है तब सबसे ज़्यादा नुकसान अपने इंडिया में किसको हो रहा है, तो वो हो रहा है ताजमहल को, जिसे हम मार्बल कैंसर भी कहते हैं। उसमें मार्बल का जो वाइट कलर है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, येलो में कन्वर्ट हो रहा है। और एसिड रेन के लिए जो उत्तरदायी या जिम्मेदार गैसें कौन सी होती है, तो वो दो गैसें हैं, एक तो है एन ओ टू और दूसरी कौन सी होती है एस ओ टू। एन ओ टू और एस ओ टू है वो एसिड रेन के लिए जिम्मेदार गैसें हैं। एसिड रेन कब होती है, जब वाटर की पीएच जो कि सेवन होती है वो 5.6 से क्या हो जाए, कम। नेक्स्ट आ जाता है pH of the soil. Every type of plant require a specific pH range for healthy growth. लगभग सभी प्रकार के जो प्लांट है उनको ग्रोथ के लिए एक स्पेसिफिक पीएच रेंज है वो चाहिए। Therefore the nature of soil is known first. इसलिए क्या किया जाता है, सबसे पहले उस सॉइल का नेचर है वो ज्ञात किया जाता है। अगर सॉइल है उसकी पीएच वैल्यू है वो कम है तो इसका मतलब वो एसिडिक सॉइल कहलाएगी, और पीएच वैल्यू अगर ज़्यादा है तो वो कैसी कहलाएगी, बेसिक सॉइल कहलाएगी। तो first by testing its pH, सबसे पहले उसकी पीएच टेस्ट की जाती है, and then a particular crop is grown in it, और उसके बाद एक पर्टिकुलर क्रॉप है उसको ग्रो किया जाता है। It is also suitable for selecting the fertilizer for a particular crop by knowing the pH of the soil. Soil की पीएच को जानकर क्या किया जाता है, एक पर्टिकुलर क्रॉप के लिए फर्टिलाइजर है उसको सेलेक्ट किया जाता है। अगर एसिडिक नेचर की सॉइल है तो उसके लिए अलग फर्टिलाइजर सेलेक्ट किया जाएगा, अगर बेसिक नेचर की सॉइल है तो उसके लिए अलग फर्टिलाइज़र है वो चूज किया जाएगा, सेलेक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट आ जाता है pH in our digestive system. हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रेजेंट होता है, तो HCl present in the stomach help in the digestion of the food, जो कि फूड के डाइजेशन में क्या करता है, हेल्प करता है। During indigestion the stomach produce too much acid, और इनडाइजेशन हो जाता है, अपच हो जाता है, तब स्टोमक है वो बहुत ही ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस करता है। It causes pain and irritation, और उससे क्या होता है कि अपने को पेन और इरिटेशन होने लग जाता है। To correct the disturbed pH range, और ये जो पीएच रेंज है ये गड़बड़ हो गई है, इसको करेक्ट करने के लिए milk of magnesia, milk of magnesia किसको कहा जाता है, तो इसको magnesium hydroxide M G O H whole twice है, इसको ही मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहा जाता है। इसका यूज किया जाता है एज अ मेडिसिन, जिसको हम एंटीसिड कहा जाते हैं, which is also called antacid as it reduce the effect of acid. ये एसिड के इफेक्ट को रिड्यूस कर देता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, एंटीसिड कहा जाता है। नेक्स्ट आ जाता है pH change leads to tooth decay. pH pH change है वो अपने टूथ डिके के लिए भी जिम्मेदार होती है। कैसे? आ, हमारे जो स्लाइवा है, इस स्लाइवा की पीएच होती है सिक्स पॉइंट फोर। स्लाइवा है, इसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है, सिक्स पॉइंट फोर होती है। अगर अपने स्लाइवा की पीएच है वो फाइव पॉइंट फाइव से क्या हो जाए, कम हो जाए, तो अपनी बॉडी का सबसे कठोर जो हार्डेस्ट जो पदार्थ है वो है दांत का इनेमल, टीथ का इनेमल है वो डिके होना स्टार्ट हो जाता है, डिके होना स्टार्ट हो जाता है, जिसे हम टूथ डिके कहते हैं। Tooth enamel is made of calcium phosphate. Tooth enamel है वो किसकी बनी होती है, तो वो बनी होती है कैल्शियम फॉस्फेट की, and is the hardest substance in the body, और ये सबसे कठोर सब्सटेंस है अपनी बॉडी में। If the pH inside the mouth decreases below 5.5, यानी कि 5.5 से अगर सलाइवा की पीएच है वो कम हो जाए, the decay of tooth enamel begins, तो वो क्या हो जाना स्टार्ट हो जाता है, जो दांत की इनेमल है उसका डिके होना स्टार्ट हो जाता है। The bacteria present in the mouth degrade the sugar and left over food particle and produce acid that remain in the mouth after eating. जब खाना खाते हैं तो मुंह के अंदर जो बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं वो शुगर को डिग्रेड कर देते हैं और क्या प्रोड्यूस हो जाता है, एसिड प्रोड्यूस होता जाता है जो खाने के बाद मुंह के अंदर भी पड़ा रहता है। द बेस्ट वे, और यही एसिड क्या करता है, यही एसिड है वो सलाइवा की पीएच है उसको 5.5 से कम कर देता है। तो the best way to prevent this is to clean the mouth after eating food. और इसके सबसे अच्छा तरीका क्या है कि खाना खाने के बाद मुंह को अच्छी तरह से साफ करें। To prevent tooth decay toothpaste basic are use which neutralise the excess of acid. और टूथ डिके को प्रिवेंट करने के लिए क्या किया जाता है, टूथपेस्ट का यूज किया जाता है जिसका नेचर कैसा होता है, बेसिक, और वो क्या कर देता है, जो अतिरिक्त मात्रा में एसिड है उसको न्यूट्रलाइज कर देता है। नेक्स्ट आ जाता है self defence by animal and plants through chemical warfare. कुछ एनिमल होते हैं जैसे हनी बी है या आंट है या फिर बिच्छू है, उनके स्ट्रिंग में भी एसिड पाया जाता है। कौन सा एसिड होता है, फॉर्मिक एसिड या मेथेनोइक एसिड। और उस एसिड के हेल्प से वो क्या करते हैं, अपने को प्रोटेक्ट करते हैं। दूसरा आपने देखा होगा कि चींटियां हैं वो हमेशा एक सीधी लाइन में ही चलती है। वो लाइन में क्यों चलती है, क्योंकि जब एक चींटी चलती है तो वो चलते समय क्या करती है, फॉर्मिक एसिड है उसको वहाँ पर छोड़ देती है और उसी फॉर्मिक एसिड की मदद से दूसरी चींटियाँ है वो एक स्ट्रेट लाइन में है वो क्या कर देती है, मूव कर देती है। तो when insects like honey bee ant bite they inject an acid into the skin that causes pain and irritation. जब हनी बी या आंट है वो आ, काटती है तो उनके स्ट्रिंग में क्या होता है, एसिड होता है और वो एसिड अपने बॉडी में पेन और इरिटेशन करता है। If a mild base like baking soda is applied on the affected area it gives relief. तो आ, उसके ऊपर अगर हम क्या करें, Baking soda है वो अप्लाई करें तो वो क्या कर देता है, वो अपने रिलीफ देता है, क्योंकि Baking soda है वो इस एसिड को न्यूट्रलाइज न्यूट्रलाइज कर देता है। इसी तरह एक नेटल जो प्लांट है, नेटल प्लांट में भी एसिड पाया जाता है। pH in plants. Stinging hair of nettle leaves inject methanoic acid. Nettle जो लीव्स है उसमें भी कौन सा एसिड होता है, तो वो मेथेनोइक एसिड होता है in the skin which causes burning pain. और वो भी अपने बॉडी में पेन है वो पैदा करता है, पेन जनरेट करता है। It is cured by rubbing the affected area with the leaves of dock plant. और इसको ठीक कैसे किया जा सकता है, तो जो डॉक प्लांट होता है उस डॉक प्लांट की पत्तियों को अफेक्टेड एरिया है उसके ऊपर रगड़ना चाहिए। Which often grow beside the nettle plant. और वो इस नेटल प्लांट के साथ साथ ही उगता है। हमने बात की थी कि एसिड और बेस है, जब वो आपस में रिएक्ट करते हैं तब क्या बनता है, तब बनता है सॉल्ट और वाटर। जब एसिड है वो एसिड रिएक्ट करता है किसके साथ, तो एसिड रिएक्ट है वो बेस के साथ करता है, तो क्या बन जाता है, तो बन जाता है सॉल्ट, और सॉल्ट के साथ प्रोड्यूस हो जाता है वाटर, सॉल्ट प्लस के वाटर। तो अब बात कर लेते हैं कुछ salts के बारे में। तो salts are produce by the neutralisation reaction between acid and base. Acid और बेस के बीच में जो Neutralisation रिएक्शन होती है उस Neutralisation रिएक्शन के कारण क्या प्रोड्यूस होता है, सॉल्ट प्रोड्यूस होता है। Salt salt of strong acid and strong base are neutral with pH value of seven. अगर एसिड है वो स्ट्रॉन्ग है और बेस भी स्ट्रॉन्ग है तो सॉल्ट कैसा होगा, न्यूट्रल। लेकिन अगर एसिड, एसिड को मैं ए से लिख देता हूँ, एसिड है वो ए से लिख दिया और बेस को बी से लिख दिया और ये सॉल्ट है उसको एस से लिख दिया, प्लस के क्या बन गया है एच टू। अगर एसिड है वो आपके स्ट्रॉन्ग है और बेस भी स्ट्रॉन्ग है तो सॉल्ट है वो कैसा हो जाएगा, न्यूट्रल। लेकिन अगर एसिड स्ट्रॉन्ग है और बेस है वो वीक है तो आपका जो सॉल्ट है वो कैसा सॉल्ट बनेगा, वो एसिडिक सॉल्ट बनेगा। वो कैसा सॉल्ट बनेगा, एसिडिक। और अगर इसका उल्टा हो कि एसिड है वो वीक हो और बेस है वो स्ट्रांग हो तो सॉल्ट है वो कैसा होगा, बेसिक होगा। Salt of a strong acid and a weak base are acidic with pH value less than seven. अगर वो एसिडिक सॉल्ट है तो इसका मतलब है कि उसकी pH है वो सात से क्या होगी, कम। Salt of strong base and weak acid are basic in nature. और स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड का जो सॉल्ट है वो नेचर में कैसा होगा, बेसिक होगा और उसकी pH वैल्यू है वो मोर देन सेवन होगी। नेक्स्ट आ जाता है कुछ कॉमन, कुछ सॉल्ट के बारे में बात कर लेते हैं, जिसमें फर्स्ट आ जाता है कॉमन सॉल्ट। कॉमन सॉल्ट इसका कमर्शियल नाम है और सोडियम क्लोराइड इसका केमिकल नेम है और इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, N A C L. N A को सोडियम कहते हैं, सी एल मतलब क्लोराइड, तो फॉर्मूला क्या हो गया, N A C L, chemical नाम हो गया सोडियम क्लोराइड। इसको क्या कहा जाता है, तो it is called common salt. इसको कॉमन सॉल्ट भी कहा जाता है। It is salt of strong acid and strong base and its pH is seven. ये जो सॉल्ट है वो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से बना हुआ है और इसका pH सेवन होता है, इसका मतलब ये एक न्यूट्रल सॉल्ट है। तो due to seven pH its nature is neutral. Seven pH होने के कारण ये कैसा है, तो ये न्यूट्रल है। Industrially sodium chloride is prepared by drying salty water और ओशियन वाटर। बड़े लेवल पर सोडियम क्लोराइड है उसको सॉल्टी वाटर है उसको सुखाकर या फिर जो ओशियन वाटर है उसको सुखाकर प्राप्त किया जाता है। Salt formed in this way contains many impurity like magnesium chloride, calcium chloride. इस टाइप से जो इस प्रकार से जो सॉल्ट बनता है उसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज होती है, जैसे उसके साथ कुछ अदर सॉल्ट जैसे मैग्नीशियम क्लोराइड है या कैल्शियम क्लोराइड भी मिक्स हो रखे होते हैं। To obtain it in pure form, इसको प्योर फॉर्म में प्राप्त करने के लिए hydrogen chloride gas is made to flow in large tank of saturated NaCl solution. तो क्या किया जाता है, इसको प्योर फॉर्म में प्राप्त करने के लिए हाइड्रोजन क्लोराइड की जो गैस है उसको सैचुरेटेड NaCl के सॉल्यूशन में पास की जाती है, फ्लो की जाती है। In this way salt NaCl is precipitate, NaCl is then collected. तो इस प्रकार से जो NaCl है वो प्रिसिपिटाइज हो जाता है और फिर उसको क्या कर लिया जाता है, कलेक्ट कर लिया जाता है। अब सॉल्ट की है वो प्रॉपर्टी देख ले। NaCl यानी कि कॉमन सॉल्ट है, उसकी प्रॉपर्टी क्या है, तो it is white solid substance, ये वाइट सॉलिड सब्सटेंस है। Its melting point is high 1081 kelvin, यानी कि जो सोडियम क्लोराइड है सॉलिड फॉर्म में है, जब इसको लिक्विड फॉर्म में बदलना होगा तब आपको जो टेम्परेचर देना होगा वो टेम्परेचर कितना चाहिए, 1081 केल्विन, यानी कि इसका मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। It is highly soluble in water, ये वाटर के अंदर बहुत ही सॉल्यूबल होता है। It gets ionize in aqueous solution, जब इसको वाटर में डाला जाता है तो ये आयोनाइज हो जाता है, यानी कि ये Na प्लस और Cl माइनस है उसमें ब्रेक हो जाता है, इन आयन्स में ये टूट जाता है। यूजेज का है, it is use in food as common salt, food में कॉमन सॉल्ट के रूप में यूज किया जाता है। It is use in food as preservative, यानी कि इसको फूड को प्रिजर्व करने के लिए भी यूज किया जाता है। Freezing mixture is prepared by this, freezing mixture है वो इसकी हेल्प से तैयार किया जाता है। वाटर, आइस वाटर और जो सॉल्ट है उसका जो मिक्सचर है उसको फ्रीजिंग मिक्सचर कहते हैं और वो इस कॉमन सॉल्ट के हेल्प से तैयार किया जाता है। Sodium hydroxide, sodium carbonate, sodium hydrogen carbonate, bleaching powder are formed by using it, यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड है, सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम बाइकार्बोनेट है, Bleaching powder, इनको बनाने के लिए रॉ मटेरियल के रूप में सोडियम क्लोराइड का यूज किया जाता है। दूसरा आ जाता है Bleaching powder. Bleaching powder इसका कॉमन नेम है, इसका केमिकल नाम क्या हो जाएगा, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी कहा जाता है या कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा C A O C L two, calcium oxychloride या कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी कहते हैं। केमिकल फॉर्मूला हो गया C A O C L two. कैसे बनाया जाता है, it is prepared by the action of chlorine, it is prepared by The action of chlorine on dry slaked lime. Dry slaked lime है उस पर क्लोरीन है, इस क्लोरीन गैस को प्रवाहित करके फ्लो करके इसको बनाया जाता है। It is represented as C A O C L two. इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है C A O C L two, calcium oxychloride या कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। तो ये स्लेक्ड लाइम है, स्लेक्ड लाइम यानी कि जो चूने का पानी है जिसको हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी कहते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी कहते हैं। इसमें जब क्लोरीन गैस हम फ्लो करते हैं, पास करते हैं, तब क्या बन जाता है, तब बन जाता है Bleaching powder, जिसे जिसका फॉर्मूला है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड या C A O C L two और वाटर बन जाता है। On standing for a longer time it undergoes auto oxidation due to which bleaching action decrease. लंबे काल तक जब इसको Bleaching powder को खुला रख दिया जाता है तो ये, ये ऑक्सी इसमें ऑक्सीडेशन हो जाता है। ऑक्सीडेशन होने के कारण इसका जो ब्लीचिंग एक्शन है वो कैसा हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। प्रॉपर्टीज देख लेते हैं Bleaching powder की। It is yellow solid substance with sharp smell. ये येलो कलर का सॉलिड सब्सटेंस होता है और इसमें स्मेल भी आती है। It is soluble in cold water, ये कोल्ड वाटर में सॉल्यूबल होता है। It gives chlorine gas when kept open in air. वायु में खुला, हवा में खुला छोड़ने पर ये क्लोरीन गैस है वो रिलीज करता है। It gives chlorine gas on reacting with dilute acid. जब Bleaching powder की रिएक्शन है वो डाइल्यूट एसिड से करवाई जाती है तो क्लोरीन गैस है वो फ्री होती है। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड C A O C L two, इसकी रिएक्शन हमने H two S O four से करवा दी तो क्या बन गया, C A S O four, calcium sulphate बन गया, साथ में वाटर और कौन सी गैस रिलीज हो गई, C L two, chlorine. Chlorine gas which is release from bleaching powder, chlorine gas जो Bleaching powder से रिलीज होती है रिएक्ट विथ वाटर, ये वाटर के साथ रिएक्ट करके नवजात ऑक्सीजन यानी कि नेसेंट एटॉमिक ऑक्सीजन है, नवजात ऑक्सीजन यानी कि ये ओ ओ है, इसको नवजात ऑक्सीजन कहते हैं, ये H2O है तो H2O से किसको रिलीज कर देगी, H2O से O को रिलीज कर देगी। This oxygen perform bleaching reaction and behave as oxidising agent. और यही जो नवजात रिएक्शन ऑक्सीजन है यानी कि जो फ्री ऑक्सीजन हुई है वाटर से, ये ऑक्सीजन जब कलर मटेरियल है उसके साथ रिएक्ट करेगी तो उसको क्या कर देगी, उसका कलर है वो उड़ा देगी, यानी कि ब्लीचिंग रिएक्शन है वो परफॉर्म करेगी। यूजेज कहाँ होता है, तो यूजेज होता है as bleach in cloth industry, cloth industry में ब्लीच के रूप में, as bleach in paper industry, paper industries में ब्लीच के रूप में, in purification of drinking water, drinking water के प्यूरिफिकेशन के लिए, as oxidising agent and antibiotic, antibiotic और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में, और रीजेंट इन लेबोरेटरी, लेबोरेटरी में भी इसका यूज किया जाता है। थर्ड आ जाता है कास्टिक सोडा। कास्टिक सोडा इसका कमर्शियल नेम है और केमिकल नेम हो जाएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड और फॉर्मूला हो जाएगा NaOH, NaOH sodium hydroxide, जिसे हम कास्टिक सोडा भी कहते हैं। कैसे बनाया जाता है? When electricity is pass through an aqueous solution of sodium chloride, sodium chloride जिसको हम कॉमन साल्ट कहते हैं, उसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी पास की जाती है, तब क्या होता है? It decompose to form sodium hydroxide. ये सोडियम हाइड्रोक्साइड में डीकम्पोज हो जाता है। डीकम्पोज होकर क्या बना देता है? Sodium hydroxide. This process is called chlor alkali process. और ये जो सोडियम क्लोराइड है इसमें जब हम इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं तब ये डीकम्पोज होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है। इस प्रोसेस को क्लोर एल्कली प्रोसेस कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? Because of the product form chlor for chloride. इसमें जो प्रोडक्ट बनता है वो कौन सा है? तो सबसे पहले क्लोर है। वो क्लोर किसके लिए यूज किया जाता है? क्लोरीन गैस के, क्योंकि क्लोरीन गैस है वो प्रोड्यूस होती है। And alkali for sodium hydroxide, और सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है और उसके लिए क्या लिखा जाता है? एल्कलाई। तो एक तो क्लोरीन गैस फॉर्म होती है और एक क्या बनता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड को हम एल्कलाई कहते हैं, बेस है, और इसको एल्कलाई कहा जाता है। और क्लोरीन गैस का क्या लिया जाता है? क्लोर। तो इस जो प्रोसेस है इसको क्या नाम दे दिया गया? Chlor alkali process. In this process chlorine gas is given off at the anode. इस प्रोसेस में क्लोरीन गैस है वो कहाँ से निकलती है? एनोड से। And hydrogen gas at the cathode, और हाइड्रोजन गैस है वो कहाँ से निकलती है? कैथोड। ये कैथोड से निकल जाती है और ये कहाँ से निकल जाती है? एनोड से। And sodium hydroxide solution is form near the cathode, और कैथोड के नज़दीकी सोडियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन बन जाता है। The following three products produce in this process are very useful. और ये जो क्लोर एल्कली प्रोसेस है इसमें ये जो तीनों के तीनों प्रोडक्ट बनते हैं ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होते हैं। प्रॉपर्टीज आ जाती है सोडियम हाइड्रोक्साइड की। It is a white slick slick substance, ये वाइट सब्सटेंस होता है। Its melting point is 591 kelvin, यानी कि जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है 591 केल्विन। ये 591 केल्विन पर सॉलिड से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? लिक्विड में। It easily get dissolve in water, ये वाटर के अंदर आसानी से डिजोल्व हो जाता है। It is strong base, ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है। In aqueous solution it remains in ionized form, so it is also strong electrolyte electrolyte. जो इसका एक्वस सॉल्यूशन है इसमें ये आयोनाइज्ड फॉर्म में रहता है, यानी कि ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है, NaOH है, तो ये एक्वस सॉल्यूशन में किस में रहेगा? Na प्लस, और दूसरा कौन से में रहेगा? OH माइनस में। इट्स क्रिस्टलाइट आर हाइग्रोस्कोपिक, इसके जो क्रिस्टल है वो कैसे होते हैं? हाइग्रोस्कोपिक होते हैं। यूजेज आ जाता है, यूज कहाँ किया जाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड का? It is use in making soap, यानी कि जो साबुन है साबुन बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है।
और साबुन कौन से, कपड़े धोने का साबुन है वो इससे बनाया जाता है। Silk industry and other chemical, तो दूसरे केमिकल बनाने में भी इसका यूज होता है। It is use in metallurgical of bauxite, bauxite बनाने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। It is use in purification of petroleum, petroleum के प्यूरिफिकेशन में इसका यूज होता है। It is use in formation of fats and oil, oil और फैट बनाने में यूज किया जाता है। It is use as laboratory reagent, laboratory reagent के रूप में भी इसका यूज किया जाता है। अगला आ जाता है Baking soda. Baking soda इसका कमर्शियल नाम है और इसका केमिकल नेम हो जाएगा sodium hydrogen carbonate. It is also called eating soda. इसको क्या कहा जाता है, ईटिंग सोडा भी कहा जाता है। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो फॉर्मूला हो जाएगा N A H C O three, sodium hydrogen carbonate या सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहा जाता है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहा जाता है। इसे खाने का सोडा भी कहते हैं। Its chemical name is, its chemical name is sodium hydrogen carbonate. इसका केमिकल नाम क्या होता है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। जब इसको on mixing it with food substance, जब इसको फूड सब्सटेंस के साथ मिक्स करके एंड हीटिंग गर्म किया जाता है, CO2 gas is release as bubble. तो CO2 gas है वो बबल्स के रूप में रिलीज होती है। In this way, in this way food product like cake become soft and spongy and pore are produce in them. और इस प्रोसेस में जो केक है या फिर केक जैसे ब्रेड वगैरह है तो वो सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनते हैं और उसमें क्या प्रोड्यूस होता है, पोर प्रोड्यूस होते हैं। Baking soda is made by using NaCl। Baking soda है उसको NaCl के हेल्प से बनाया जाता है, यानी कि इसके लिए जो रॉ मटेरियल यूज किया जाता है वो कौन सा होता है, NaCl। तो जब सोडियम क्लोराइड है, जो सोडियम क्लोराइड के एक्वस सॉल्यूशन में, सोडियम क्लोराइड के एक्वस सॉल्यूशन में CO2 gas और अमोनिया गैस फ्लो की जाती है, पास की जाती है, तब हमें प्राप्त हो जाता है अमोनियम क्लोराइड NH4Cl और साथ में बन जाता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। इसके अलावा it is also prepared by passing CO2 gas in solution of sodium carbonate. और इसके अलावा सोडियम कार्बोनेट में भी CO2 gas है वो पास की जाती है, तब भी क्या बन जाता है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। ये सोडियम कार्बोनेट है Na2CO3 और इसके सॉल्यूशन में CO2 gas है वो पास की जाती है तो बन जाता है NaHCO3, sodium hydrogen carbonate. Properties आ जाती है इसकी। It is white crystalline solid, ये सफ़ेद क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। It is hardly soluble in water, ये वाटर के अंदर सॉल्यूबल है वो कठिनाई से होता है, यानी कि आसानी से वाटर के अंदर सॉल्यूबल नहीं होता। Its solution in water is alcohol, जब ये वाटर के अंदर सॉल्यूबल होता है, यानी कि वाटर का जो इसके साथ वाटर के साथ इसका जो सॉल्यूशन होता है वो एल्केलाइन होता है। एल्केलाइन का मतलब है कि ये रेड लिटमस को किस में कन्वर्ट कर देगा, ब्लू में कर कन्वर्ट कर देगा। CO2 gas is release on heating. जब इसको गर्म किया जाता है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है, इसको जब हमने गर्म किया, हीट किया तो बन जाता है सोडियम कार्बोनेट और साथ में कौन सी गैस रिलीज होती है, कार्बन डाइऑक्साइड। कहाँ कहाँ यूज किया जाता है, usage of baking soda. For making baking powder is a mixture of baking soda and a mild edible acid. Baking powder बनाया जाता है वो बेकिंग सोडा और एक एडिब एडिबल एसिड जैसे टार्ट्रिक एसिड है उनके मिक्सचर से बनाया जाता है। When baking powder is heated, जब बेकिंग पाउडर को हीट किया जाता है और mix in water, the following reaction take place. तो ये नेम रिएक्शन होती है जब NaHCO3 है इसको हीट किया जाता है या वाटर के साथ मिक्स किया जाता है तो कौन सी गैस रिलीज होती है, CO2 plus sodium salt बनता है एसिड का। Carbon dioxide produce during the reaction causes bread और cake to rise making them soft और स्पंजी। और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो रिलीज होती है, ये कार्बन डाइऑक्साइड है वो केक या केक है या ब्रेड है उसको सॉफ्ट और स्पंजी बनाती है। Sodium hydrogen carbonate as an ingredient of antacid. Antacid बनाने में भी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का यूज किया जाता है। बीइंग एल्केलाइन, ये एल्केलाइन होता है। It neutralise excess acid in the stomach. ये जो स्टमक के अंदर एक्सेस एसिड है उसको न्यूट्रलाइज कर देता है एंड प्रोवाइड रिलीफ, और रिलीफ प्रोवाइड करता है। तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है, ये HCl के साथ रिएक्ट करके क्या बना देगा, HCl के साथ रिएक्ट करके ये बना देगा NaCl, NaCl बना देगा और NaCl के साथ H2O और CO2 gas. It is also use in soda acid fire extinguisher. Soda acid जो फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं यानी कि अग्निशमन यंत्र, आग बुझाने वाले यंत्र है, उसमें भी यूज किया जाता है। In making soda water and soda containing cold drink. Soda water बनाने के लिए जैसे जेठालाल अब्दुल की दुकान में जो सोडा वाटर पीने जाता है उसमें भी कौन सा यूज होता है, बेकिंग सोडा। और जो कोल्ड ड्रिंकिंग है जिसमें सोडा आता है, सोडा कंटेनिंग कोल्ड ड्रिंक है, उसमें भी किसका यूज किया जाता है, बेकिंग सोडे का। नेक्स्ट आ जाता है Washing Soda. Washing Soda इसका कमर्शियल नाम हो गया और इसका केमिकल नेम क्या हो गया, सोडियम कार्बोनेट, और फॉर्मूला हो गया Na2CO3 into ten H two O. Ten H two O ये क्रिस्टलाइन वाटर कहलाता है। Sodium carbonate is a white crystalline. Sodium carbonate कैसा होता है, वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। Its solution in water is alkaline in nature. इसका जो वाटर के साथ सॉल्यूशन होता है वो नेचर में कैसा होता है, एल्केलाइन, यानी कि turns red litmus to blue. Red litmus को किसमें कन्वर्ट कर देता है, ब्लू में। It has the property to remove dirt and grease from dirty clothes, thus it is called washing soda. ये क्या करता है, कपड़े है, गंदे कपड़े हैं, उनसे डर्ट और ग्रीज है उनको हटाने में काम में लिया जाता है, इसलिए इसको वॉशिंग सोडा भी कहा जाता है।
Sodium carbonate can be obtain by heating baking soda. Baking soda को गर्म करके सोडियम कार्बोनेट बनाया जा सकता है। There crystallization of sodium carbonate give washing soda. और सोडियम कार्बोनेट है उसका क्रिस्टलाइजेशन किया जाता है तब क्या बन जाता है, washing soda. It is also a basic salt, और ये भी एक ऐसा है बेसिक सॉल्ट है। तो Na2CO3, Na2CO3 कैसे मिला, सोडियम कार्बोनेट कैसे मिला, तो सोडियम कार्बोनेट अपने को बेकिंग सोडा गर्म करने से मिला, और जब इसके साथ वाटर मिक्स किया तो क्रिस्टलाइजेशन हो गया, और क्रिस्टलाइजेशन होने के कारण अपने को क्या मिल गया, वॉशिंग सोडा, जिसका फॉर्मूला हो गया Na2CO3 into ten H two O. कहाँ कहाँ यूज होता है, तो use of washing soda. It is use in the glass, soap and paper industry. इसका यूज ग्लास, सोप और पेपर इंडस्ट्री में होता है। It is use for the manufacture of sodium compounds like borax. ये बोरेक्स बनाने में भी यूज किया जाता है। It is remove permanent hardness of water. ये वाटर की परमानेंट हार्डनेस है उसको रिमूव कर देता है। It is use as cleaning agent, detergent in houses and laundry. Detergent बनाने में भी इसका यूज किया जाता है। As detergent in paper, paint and textile industry. Paper, paint और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में डिटर्जेंट के रूप में यूज किया जाता है। In washing and cleaning, washing और क्लीनिंग में भी इसका वॉशिंग सोडे का यूज किया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है plaster of Paris, POP, plaster of Paris. सबसे पहले इसको पेरिस में बनाया गया था, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया, प्लास्टर ऑफ पेरिस। और इसका केमिकल नेम हो गया calcium sulphate hemihydrate. Calcium sulphate hemihydrate formula हो गया C A S O four into half H two O, C A S O four into half H two O. ये इसका क्या हो गया है formula, C A S O four into half H two O. हालांकि इसका एक और फॉर्मूला होता है, वो कौन सा है, तो वो इसी को अगर टू से मल्टीप्लाई कर दे तो बन जाता है C A S O four into H two O. तो दोनों फॉर्मूले एक ही है, बस इसी फॉर्मूले को हमने क्या किया है, टू से मल्टीप्लाई किया है। कैसे प्राप्त किया जाता है, तो it is obtain by it is obtain by heating gypsum. Gypsum जिसका फॉर्मूला होता है C A S O four into two H two O. इस जिप्सम को जब हीट किया जाता है थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन तक, थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन तक, at this temperature gypsum loses water molecule and forms plaster of Paris. तो जिप्सम से कुछ वाटर मॉलिक्यूल है वो बाहर निकल जाते हैं और क्या बन जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये जिप्सम है C A S O four into two H two O. जब इसको थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन तक गर्म किया तो क्या बन गया, C A S O four into half H two O और प्लस के डेड यानी कि one and half, one and half H two O molecule है वो निकल गए, वन एंड हाफ है वो मॉलिक्यूल बाहर निकल गए। When gypsum is heated above 400 kelvin, जब जिप्सम है उसको 400 केल्विन से भी ज़्यादा हीट किया जाता है, dead burnt plaster anhydrous C A S O four is obtain, तब जो अपने को प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं, dead burnt plaster, which does not have the property of hardening, जिसमें हार्डनिंग की प्रॉपर्टी नहीं होती। जब प्लास्टर ऑफ पेरिस के अंदर वाटर मिक्स किया जाता है तब ये वापस कन्वर्ट हो जाता है जिप्सम में और इसमें हार्ड, ये हार्ड हो जाता है, इसमें हार्डनिंग है वो आ जाती है। Plaster of Paris is a white powder and on mixing with water, जब वाटर के साथ मिक्स किया जाता है it changes to gypsum giving a hard solid mass, ये जिप्सम में कन्वर्ट हो जाता है और जिप्सम कैसा होता है, हार्ड होता है। तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है, उसमें वाटर मिक्स किया, वाटर मिक्स करते ही क्या बन गया, जिप्सम बन गया। कहाँ कहाँ यूज होता है, usage of plaster of Paris, it is use by doctor for joining the fractured bones, टूटी हुई हड्डियाँ जोड़ने के लिए, at raised position for making plaster to support fracture bones, जो टूटी हुई हड्डियाँ हैं उनको सपोर्ट देने के लिए प्लास्टर बनाने में यूज किया जाता है। It is also use for making decorative pieces and for making design on ceiling. Decorative piece और डिजाइन है, हाँ, वो सीलिंग में डिजाइन बनाने के लिए यूज किया जाता है। इन डेंटल मेडिकल और डेंटल मेडिकल में यूज किया जाता है। In making decorative material like statue, कुछ मूर्तियां भी बनाने में यूज किया जाता है, जैसे गणपति बप्पा मोरिया की मूर्ति होती है वो किसकी बनी होती है, जिसको हम गणेश चतुर्थी पर जो पानी के अंदर फ्लो करते हैं, पानी के अंदर मिलाते हैं, विसर्जन करते हैं, गणपति जी का जो पानी के अंदर विसर्जन करते हैं वो किसका बना होता है, वो प्लास्टर ऑफ पेरिस की मूर्ति बनी होती है। नेक्स्ट आता था वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। कुछ ऐसे केमिकल सब्सटेंस होते हैं, कुछ ऐसे केमिकल सब्सटेंस होते हैं जिनके अंदर वाटर प्रेजेंट होता है लेकिन फिर भी वो सॉलिड होते हैं, तो उनमें जो वाटर प्रेजेंट होता है वो वाटर किस फॉर्म में होता है, क्रिस्टलाइजेशन फॉर्म में होता है। Crystals of some compound seem to be dry और anhydrous but actually contain some water. वो दिखा दिखाई तो कैसे देते हैं ड्राई, लेकिन उसमें कुछ वाटर होता है। मॉलिक्यूल्स अटैच टू देम, उनके साथ कुछ मॉलिक्यूल है वो अटैच होते हैं। This water is called water of crystallization. इस वाटर को क्या कहा जाता है, water of crystallization. And such salt are called hydrated salt. और ऐसे सॉल्ट जिनमें वाटर प्रेजेंट होता है लेकिन ड्राई दिखते हैं उनको हाइड्रेटेड सॉल्ट कहा जाता है। Water of crystallization is the fixed number of water molecule present in one formula unit of salt. Salt के एक फॉर्मूले, ये वन फार्मूला यूनिट है उसमें जो वाटर मॉलिक्यूल और वो भी फिक्स होते हैं, फिक्स प्रेजेंट होते हैं। Five water molecule are present in one formula unit of copper sulphate. Copper sulphate है, उस कॉपर सल्फेट के एक यूनिट फॉर्मूले में फाइव वाटर के मॉलिक्यूल प्रेजेंट होते हैं, वो कौन सा होता है? वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। जैसे C U S O four copper sulphate into five H two O, five H two है तो ये फाइव वाटर के मॉलिक्यूल है वो एक यूनिट फॉर्मूले में प्रेजेंट है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन के रूप में। कुछ जो सॉल्ट है उनका कॉमन नेम और उनका केमिकल नेम, फॉर्मूला और यूजेज आ जाता है। जैसे वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडे का केमिकल नेम क्या हो जाएगा? Sodium carbonate dehydrate, sodium carbonate decahydrate, sodium carbonate decahydrate, N A two C O three into ten H two, sodium carbonate भी कहते हैं, सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। यूज कहाँ होता है? Manufacture of borax, borax बनाने के लिए, कास्टिक सोडा बनाने के लिए, softening of hard water, hard water को सॉफ्ट करने के लिए। Baking soda, Baking soda जिसका फॉर्मूला होता है N A H C O three, formula N A H C O three और नाम क्या होता है? Sodium hydrogen carbonate. Use कहाँ होता है? यूज एज एंटासिड, एंटासिड के रूप में होता है। Ingredient of baking powder, baking powder बनाने के लिए यूज किया जाता है। Bleaching powder, Bleaching powder है जिसका फॉर्मूला होता है C A O C L two, नाम क्या होता है? Calcium oxychloride. यूज कहाँ होता है? Bleaching cloth, use as oxidising agent, disinfecting water, manufacture of chloroform, chloroform बनाने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। Plaster of Paris, plaster of Paris formula क्या है? C A S O four into half H two O, नाम क्या हो जाएगा? Chemical calcium sulphate hemihydrate. Use कहाँ होता है? Plastering fracture bone, fracture bone है, टूटी हुई हड्डियां हैं उनमें प्लास्टर बांधने के लिए, मेकिंग टॉयज खिलौने बनाने के लिए, डेकोरेटिव मटेरियल बनाने के लिए और स्टैचू बनाने के लिए। तो ये आपका चैप्टर था एसिड बेस एंड सॉल्ट।